दोस्तों, बिहार सचिवालय परीक्षा को लेकर बहुत बड़ी खुशखबरी है। आप सभी बिहार सचिवालय परीक्षा की तैयारी में मिशन मोड में लगे हुए हैं, क्योंकि परीक्षा में बहुत ही कम समय बचा हुआ है। तो चलिए परीक्षा को लेकर नया अपडेट फटाफट देखिए, क्या कुछ नया अपडेट है और सभी 9 लाख छात्रों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ से आपको सारा कुछ क्लियर समझ में आने वाला है। बिहार सचिवालय की जो परीक्षा निर्धारित है दोस्तों, पहले जो ये निर्धारित था 26-27 नवंबर 2022 को, लेकिन इस डेट को स्थगित करके जो नया डेट दिया गया 23-24 दिसंबर 2022। अब ये है कि क्या इस डेट में परीक्षा होगी या नहीं, क्योंकि अभी तक ऑफिशियल साइट पर एडमिट कार्ड से रिलेटेड कुछ भी नोटिस नहीं आया है। तो परीक्षा को लेकर न्यू अपडेट क्या है, अगर परीक्षा होगी तो कब तक नोटिस आएगी, क्या कुछ, तो सभी चीज़ों को लेकर आपको क्लियर करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए दोस्तों, सब कुछ आपको क्लियर आ जाएगा। यहाँ पर है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो 19 अक्टूबर 2022 का डेट है और high court of judiciary at Patna, तो पटना हाई कोर्ट की ओर से 19 अक्टूबर 2022 को ऑर्डर दिया गया था और इसी को यहाँ पर देखिएगा। इसके बाद है स्टेट ऑफ बिहार यानी बिहार सरकार, और फिर सारा चीज़ यहाँ पर लेटर नंबर ये सब चीज़ें के बारे में यहाँ पर मेंशन है। फिर यहाँ पर देखिएगा डेट है 28 नवंबर 2022, तो 28 नवंबर 2022 को सुप्रीम कोर्ट में फिर से हेयरिंग हुआ है और इसमें यहाँ पर क्या कुछ आदेश आया है इसके बारे में यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर देखिएगा तो ऑर्डर यानी आदेश दिया गया और चार पॉइंट में यह आदेश है। तो पहला यहाँ पर है heard learned senior counsel of petitioner, यानी पेटिशनर की ओर से सारा कुछ सुना गया है। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा issue notice returnable within four week, तो चार सप्ताह का यहाँ पर टाइम दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा और चीज़ों के बारे में यहाँ पर है। और चौथा नंबर का मेन पॉइंट यहाँ पर economically backward classes commission to be not notified as dedicated commission, supreme court की ओर से ये चीज़ें को नहीं माना गया। अब आपको ये लग रहा होगा कि ये सब चीज़ें क्या है, इससे बिहार सचिवालय परीक्षा का क्या मतलब है, तो बिल्कुल है मतलब दोस्तों, आपको सब कुछ अभी समझ में आने वाला है। अभी तक ऑफिशियल साइट पर नोटिस नहीं आने का यही बड़ा रीज़न था, यही चीज़ों के लेकर अभी तक ऑफिशियल साइट पर नोटिस नहीं दिया गया था। और आप सभी फटाफट कमेंट करके बताइए कि bihar ssc sachivalay sahayak परीक्षा का आप जो प्रैक्टिस सेट बनाते हैं तो आपका सेट में कितना क्वेश्चन सही हो रहा है, 100, 110, 115 कितना सही हो रहा है, कमेंट करके बताइए। अधिक से अधिक कमेंट कीजिएगा तो आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि जो बाकी स्टूडेंट है उसका कितना क्या स्कोर आ रहा है, तो सभी चीज़ों के बारे में आपको समझ में आएगा। तो चलिए फटाफट आप सभी कमेंट करके बताइए। अब यहाँ से देखिए फिर आपको सारा कुछ क्लियर समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा डेट देखिएगा तो आज ही के डेट का है, कुछ ही देर पहले इस नोटिस यहाँ पर न्यूज़ को अपडेट किया गया है। तो यहाँ पर देखिएगा बिहार में नगर निकाय चुनाव पर एक बार फिर ग्रहण लग गया है। नगर निकाय चुनाव में पिछड़े आरक्षण को लेकर रिपोर्ट तैयार करने वाले बिहार राज्य बिहार राज्य अति पिछड़ा आयोग पर सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला दिया है। ऐसे में नगर निकाय चुनाव पर फिर से पेंच फंस गया है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की ओर से ऑर्डर आया है और उसी चीज़ को देखिएगा सुशील कुमार मोदी जी की ओर से ट्वीट किया गया, इस ऑर्डर कॉपी को भी यहाँ पर अटैच किया गया है। तो यहाँ पर हाईकोर्ट के आदेश के बाद रद्द हुई थी चुनाव प्रक्रिया। तो आप सभी को पता होगा कि अक्टूबर में ही बिहार में नगर निकाय का चुनाव होने वाला था। नगर निकाय का जो चुनाव होता है शहरी क्षेत्र में होता है। अब bihar ssc परीक्षा का इससे क्या मतलब है, तो bihar ssc का दोस्तों सेंटर जो बनाया जाएगा बिहार के सभी अड़तीस जिला में, और ये ग्रामीण क्षेत्र में सेंटर नहीं बनाया जाता है, शहरी क्षेत्र यानी जिला मुख्यालय, और जिला मुख्यालय में ही नगर निकाय का चुनाव होता है। ग्रामीण क्षेत्र में हो गया मुखिया, वार्ड सदस्य ये सब, और शहरी क्षेत्र में होता है वार्ड परिषद, इसके बाद मेजर, मेयर, इस सब, इन सभी का चुनाव होता है। तो बिहार के सभी अड़तीस जिला में ये सब चुनाव होना है और इस कारण से अगर ये चुनाव होता तो bihar ssc की परीक्षा नहीं हो पाती। तो फाइनली ये हुआ है कि चुनाव पर ही आप देखिएगा तो यहाँ पर चुनाव प्रक्रिया को रद्द कर दिया गया। हाईकोर्ट की ओर से पहले रद्द हुआ था, फिर ये मामला सुप्रीम कोर्ट में गया और सुप्रीम कोर्ट की ओर से फिर से यहाँ पर रोक लगा दिया गया। तो अब ये है दोस्तों, यहाँ पर इस न्यूज़ को आप लोग देखे होंगे चार पाँच दिन पहले कि दिसंबर के तीसरे और चौथे सप्ताह में हो सकता है नगर निकाय चुनाव। तो इस पर अब रोक लग गया है। अब इस पर रोक लग गया है तो यानी bihar ssc exam का अब रास्ता साफ हो गया। bihar ssc exam में किसी भी प्रकार का कोई भी रुकावट नहीं है, यानी अब bihar ssc की परीक्षा बिल्कुल समय से जो कैलेंडर आया है तेईस चौबीस दिसंबर को उसी डेट में होगी। तो अब आप लोगों को बिल्कुल तैयारी में सीरियस रूप से लग जाना है। एडमिट कार्ड कब तक आएगा, इन सभी चीज़ों के बारे में भी यहाँ पर आप लोगों को बताने वाले हैं। पहले आप इसको देखिए, फिर आपको और सब चीज़ क्लियर आएगा समझ में। यहाँ पर आप देखिएगा ये दैनिक भास्कर का है और पहला चीज़ तो यहाँ पर है कि ओ एम आर की कार्बन कॉपी क्वेश्चन बुकलेट परीक्षा समाप्ति बाद परीक्षार्थी को मिलना चाहिए। तो देखिए एग्जाम अगर पारदर्शी तरीके से होना है तो सबसे पहला चीज़ तो यही है कि सभी को क्वेश्चन पेपर दिया जाए और जो भी आप क्वेश्चन का आंसर दिए हैं उसका आंसर की आना चाहिए, तभी आपको पता चलेगा कि आयोग की ओर से क्या माना है। अभी आप बीपीएससी में देखिएगा तो नौ नौ क्वेश्चन का आंसर गलत दिया गया है और इसी तरह से अन्य एग्जाम में भी होता होगा। अगर दो चार क्वेश्चन का भी गलत आंसर मान के अगर ओ एम आर सीट का चेकिंग होगा, जो सही जवाब दिया हो तो छट जाएगा। तो bihar ssc में भी ऐसा होना चाहिए। bihar ssc में दरोगा एग्जाम की तरह ही है, पहले दिया जाता था क्वेश्चन पेपर 2014 वाले भर्ती में मिला था, आंसर की भी जारी हुआ था, लेकिन 2017 से जो भी परीक्षा ली जाती है उसमें क्वेश्चन बुकलेट आंसर की नहीं जारी होता है। तो इसमें भी बिल्कुल जारी होना चाहिए और रिजल्ट प्रकाशन के समय कैंडिडेट का मार्क्स देना चाहिए, कट ऑफ। तो कट ऑफ के बारे में नहीं बताया जाता, ये फाइनल रिजल्ट आने के बाद सारा कुछ दिया जाता है। और सभी क्वेश्चन बुकलेट में क्यू आर कोड तथा हर पेज पर क्वेश्चन बुकलेट नंबर होना चाहिए। सभी सेंटर पर जैमर लगा होना चाहिए। अब देखिएगा चोर भी यहाँ पर एडवांस हो गया है, अब पहले की तरह नहीं होता है कि चीट के माध्यम से चोरी होता है, अब जो है ब्लूटूथ अन्य माध्यमों से होता है। तो इस पर रोक लगाने के लिए स्मार्टफोन इन सभी चीज़ों पर रोक लगाने के लिए जैमर लगा होना चाहिए। सभी सेंटर पर वीडियोग्राफी, बायोमेट्रिक अटेंडेंस, इन सभी चीज़ों के बारे में व्यवस्था होना चाहिए, तभी यहाँ पर एग्जाम में रोक लग पाएगा। इसके बाद किसी भी परिस्थिति में मोबाइल, ब्लूटूथ या अन्य उपकरण परीक्षा हॉल में नहीं जाना चाहिए। ओएमआर रखने वाली रूम की सीसीटीवी कैमरे से निगरानी हो। और अभ्यर्थियों का यहाँ पर है सबसे बड़े मांग की सेंटर जो है देखिएगा बीपीएससी में भी तो 300-400 किलोमीटर दूर तक दे दिया जाता है, तो इसमें भी ऐसा नहीं दूर हो, यानी सभी कैंडिडेट का सेंटर गृह जिला के आसपास जो होम डिस्ट्रिक्ट है, होम डिस्ट्रिक्ट में अगर नहीं भी दिया जाता है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन 100-150 किलोमीटर के अंदर हो, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा दूर दे दिया जाए। तो इन सभी चीज़ों का मांग है, तो बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर कैंडिडेट के साथ आप देखिएगा बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाला है। जब आपका रिजल्ट नहीं आएगा तो उसमें आपको यही अफसोस होगा कि एग्जाम सही तरीके से नहीं हुआ, इसी कारण से मेरा रिजल्ट नहीं हो पाया है। तो दोस्तों यहाँ से आपको सारा कुछ समझ में आ गया कि परीक्षा को लेकर जो था नगर निकाय चुनाव के कारण से ये बाधा परीक्षा पर ग्रहण लग सकता है, तो ये बिल्कुल अब क्लियर हो गया कि अब चुनाव पर ही ग्रहण लगा है, परीक्षा बिल्कुल अब होगी। आयोग की ओर से 14 नवंबर 2022 को नोटिस जारी करके ये बताया गया था कि 23-24 दिसंबर को परीक्षा संभावित है, तो जल्द ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको कन्फर्मेशन नोटिस आ जाएगा। इसी केस को लेकर यहाँ पर वेट किया जा रहा था कि इस पर क्या फैसला आता है। अगर सुप्रीम कोर्ट की ओर से दे दिया जाता ऑर्डर चुनाव का तो फिर परीक्षा का डेट स्थगित करके अगले महीने लिया जाता, क्योंकि एक साथ दोनों चीज़ नहीं हो पाता। जब भी कोई भी चुनाव रहता है तो चुनाव बिल्कुल लिया जाता है, परीक्षा को ही स्थगित किया जाता है। तो अब क्लियर हो गया है कि परीक्षा अब होगी। अब आप सभी को मिशन मोड में तैयारी में लग जाना है, बिल्कुल आप सीरियस होकर तैयारी कीजिएगा तभी सिलेक्शन हो पाएगा। आप देखिएगा टोटल नौ लाख बारह हज़ार कैंडिडेट है और इसमें से मात्र बारह हज़ार का ही प्रारंभिक परीक्षा में रिजल्ट आने वाला है। वैकेंसी का मात्र पाँच गुना अभ्यर्थियों का रिजल्ट दिया जाता है। और अगर आपकी बहुत बेहतर तैयारी नहीं हुई है, जाइए फटाफट क्रैश कोर्स से जुड़ जाइए। इसमें आप लोगों को सभी विषय की तैयारी के साथ साथ क्वेश्चन बैंक भी मिलने वाला है और सभी विषय से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में बिल्कुल पूछा जाएगा, वीवीआई क्वेश्चन सारा कुछ आप लोगों को मिलने वाला है। तो अब तो ये क्लियर हो गया है कि परीक्षा बिल्कुल अब ली जाएगी तेईस चौबीस दिसंबर को। तो अब आप लोगों को मिशन मोड में तैयारी में बिल्कुल लग जाना है। अगर आप थोड़ा भी लापरवाही कीजिएगा तो फिर रिजल्ट नहीं हो पाएगा। तो बेहतर यही है कि अभी आपके पास अब जो भी समय है उसको अच्छे तरीके से उपयोग कीजिए और तैयारी में अच्छे तरीके से लग जाइए। तो दोस्तों यहाँ से आपको सारा कुछ क्लियर हो गया परीक्षा को लेकर। तो परीक्षा बिल्कुल तेईस चौबीस दिसंबर 2022 को होने जा रही है। अब कोई भी अगर मगर परीक्षा में नहीं है, इसलिए आप लोग बिल्कुल परीक्षा को लेकर तैयार हो जाइए और जल्द ही ऑफिशियल साइट पर नोटिस आ जाएगी एडमिट कार्ड से संबंधित। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का जो भी मामला था ये क्लियर हो गया, तो आयोग भी अब निश्चिंत हो गया है एडमिट कार्ड सभी चीज़ों को जारी करने के लिए, क्योंकि अब एग्जाम कुछ भी चीज़ें स्थगित नहीं करना पड़ेगा। अब परीक्षा पर किसी भी प्रकार का कोई भी रोक नहीं है। और आप लोग फटाफट कमेंट करके बताइए आपका प्रैक्टिस सेट में कितना बन रहा है, 100 बन रहा है या 110 बन रहा है, सही हो रहा है निगेटिव काटने के बाद। वन बाय फोर इसमें निगेटिव मार्किंग भी है, इसलिए आप लोगों को सभी डेढ़ सौ क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं करना है। अगर आप मैक्सिमम निगेटिव ले लीजिएगा तो फिर रिजल्ट नहीं हो पाएगा। चार क्वेश्चन अगर आप गलत करते हैं तो एक सही का मार्क्स कट हो जाएगा। bihar ssc में निगेटिव मार्किंग भी रखा गया है और एक क्वेश्चन चार मार्क्स का, टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो पैटर्न इन सभी चीज़ों के बारे में आपको पहले से ही पता होगा।